एपिसोड की स्टार्ट वहीं से होती है जहाँ से लास्ट एपिसोड एंड हुआ था। यहाँ पे लिली इस बीस्ट डीमन के साथ लड़ रही होती है। लिली कहती है, तुम्हें अभी तक मालूम पड़ गया होगा कि तुम मुझसे नहीं जीत सकते, इसलिए अच्छा होगा तुम सरेंडर कर दो। जिसके बाद ये बीस्ट डीमन नहीं मानता। लिली कहती है, आखिर तुम उन लड़कियों को क्यों परेशान कर रहे थे और उन पर अटैक क्यों कर रहे थे? ये बीस्ट डीमन कहता है, मुझे हरा लो और जान जाओ, वैसे भी मैं तुमसे तो नहीं हारने वाला। वो अपनी पावर बढ़ाते हुए कहता है, आज तक कोई भी इंसान मेरे सामने नहीं टिका जब मैंने अपना ट्रू फॉर्म लिया है। लिली कह रही होती है, ऐसी बात है क्या, तो चलो हो जाए दो दो हाथ, दिखाओ तुम कितने पावरफुल हो। हम देखते हैं कि ये बीस्ट डीमन अब एक तरह से ह्यूमन फॉर्म ले रहा था। यहाँ पे कत्सु भी होता है जो कि कह रहा होता है, मैंने पहली बार देखा है कि कोई बीस्ट डीमन कुछ इस तरह से फॉर्म भी ले सकता है। हम देखते हैं कि पूरी तरह से एक ह्यूमन फॉर्म ले चुका था, फिर भी एक ही बीस्ट डीमन ही था और इसे काफी अजीब कपड़े पहने थे। ये कह रहा था, देखो कितना सेक्सी लग रहा हूँ ना मैं। इसके बाद लिली इसको अपने साइते से मारते हुए कहती है, तुम एक नंबर के बेवकूफ लग रहे हो, तुम आखिर ये पहन भी कैसे सकते हो। तब इसके बाद अकत्सु आता है और वो कहता है, कोई बात नहीं मेरे दोस्त, मैं समझता हूँ और एक नहीं बहुत ज्यादा वे से समझता हूँ कि तुम पे क्या बीत रही है अभी। लिली कहती है, तुम बाहर क्यों आ गए, तुमने तो कहा था कि तुम छुपे हुए रहोगे। तभी बीस्ट डीमन कहता है, तुम भी एक डीमन हो, फिर तुम इस एंजल का साथ क्यों दे रहे हो, धोखेबाज। इस पे अकत्सु कहता है, जैसा तुम समझ रहे हो वैसा नहीं है, मेरी बात तो सुनो। ये बीस्ट डीमन कहता है, अगर तुम एक असली डीमन हो तो इसको अटैक करो। लिली कह रही होती है, अकत्सु अगर तुमने कुछ भी ऐसी वैसी करने की ट्राई करी तो इसके साथ साथ तुम्हें भी यहाँ पे पनिशमेंट मिलेगी। यहाँ पे अकत्सु इन दोनों से कहता है, तुम लोग एक साइड के लिए रुक जाओ, हम इसे और भी वे से सॉल्व कर सकते हैं। अकत्सु कहता है कि हम लोग को यहाँ पे कुछ ऐसी बातें करनी चाहिए जिससे हम सबके बीच में प्यार बढ़े। वो अपनी इतनी मोटिवेशनल बात कर ही रहा होता है, तभी ये दोनों पीछे स्टार्ट हो जाते हैं लड़ाई करना और चिढ़ाते हुए कहते हैं, क्या बात कर रहे हो, प्यार की भावना है, तुमने हमारी स्पीसीज को यहाँ पे धोखा दिया है। और लिली कह रही होती है, इस तरह की बातें तुम पे बिल्कुल सूट नहीं करती, अपना मुंह बंद रख के बगल में बैठ जाओ चुपचाप। अकत्सु कहता है, तो फिर ठीक है, मैं बताता हूँ कि प्यार की बातें कैसे करी जाती है। वो यहाँ पे अपना पूरा पूरा हुलिया ही चेंज कर लेता है और कहता है माइक उठा के, अगर हम साथ साथ रहे तो हम काफी ऐसी चीज कर सकते हैं जो हम अकेले नहीं कर सकते थे। फिर वो यहाँ पे लिली के साइड माइक फेंकता है और कहता है, ये तुम्हारी टर्न है, तुम्हें क्या लगता है? लिली कहती है, सच बताऊं तो मेरी बदकिस्मती थी कि मैं तुमसे मिली, तुम हमेशा मेरे को परेशान करते रहते हो और मेरा दिमाग खराब करते रहते हो। वो कहती है, अच्छा होता अगर मैं तुमसे मिली ही ना होती तो मेरे को ये सब झेलना नहीं पड़ रहा होता, और इस टाइम भी तुम मेरे को स्ट्रेस कर रहे हो। और वो फिर से इस माइक को अकत्सु साइड फेंक देती है। अकत्सु रोते हुए कहता है, तुम्हें इतना डायरेक्टली नहीं बोलना चाहिए था, तुम्हें शायद पता नहीं कि मुझे कितना दुख हो रहा है। बीस्ट डीमन कह रहा होता है, क्या ये चीज ये लोग सच में कर रहे हैं, इस तरह की बातें हम लोग यहाँ फाइट कर रहे थे ना। फिलहाल लिली फिर से माइक उठाती है और कहती है, एक बार फिर से तुम इस तरह की बेवकूफी वाली चीज करके मेरे को टेंशन दे रहे हो, चले जाओ यहाँ से। और भाई अब तो अकत्सु यहाँ पे जापानीज में कुछ पोएम गाने लग जाता है जो कि यहाँ पे बहुत सैड होती है। ये सुन के तो यहाँ पे बीस्ट डीमन भी रो पड़ता है और कहता है, अकत्सु मेरे भाई बस कर। वो उसका हाथ पकड़ते हुए कहता है, मैं समझ गया, अब बस मेरे लिए और मत रो, मैं सुधर जाऊंगा। और ये दोनों डीमंस यहाँ पे एक दूसरे को पकड़ के रोने लग जाते हैं और लिली इन्हें रोते हुए देख रही थी। बाय the way next scene में लिली कहती है, इससे पहले कि मैं तुम पे वो जादू करूँ तुम मुझे बता दो कि ये सब तुम क्यों कर रहे थे। तो ये बीस्ट डीमन रोते हुए कहता है, मेरा कुछ भी गलत इंटेंशन नहीं था, मैं तो वहाँ पे सिर्फ बुक्स लेने गया था। वो बताता है, एक बार मैंने यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी बिल्डिंग पे एक एड देखा था जिसमें उन लोग के लेग्स कितने ज्यादा अच्छे दिख रहे थे, इसीलिए मुझे कुछ बुक्स चाहिए थी जिससे मैं ये सीख सकूँ कि कैसे मैं भी स्किनी लेग्स को पा सकता हूँ। लिली कहती है, तो तुम उस बुक्स को लेने के लिए यहाँ पे पार्लर जैसे चले चले गए। ऑफ कोर्स ये बात है कि वहाँ भसड़ मचनी ही थी। लिली कहती है, फ़िलहाल जो भी हो, तुम्हें सजा तो मिलेगी, तैयार हो जाओ। उसके बाद हम देखते हैं कि एक मैजिक की स्ट्राइक यहाँ पे इस बीस्ट डीमन पे आके गिरती है। ये यहाँ से वैनिश हो रहा था और अकत्सु से कह रहा था, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई। अकत्सु कह रहा था, मेरे को थैंक्स मत बोलो। लेकिन पता नहीं कैसे ये बीस्ट डीमन एक बहुत ही क्यूट पपी में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है। इसके बाद लिली उसकी फ़ोटोज़ खींचती है और बोलती है, काफ़ी क्यूट है। उसके थोड़े से बाद यहाँ पे एक वुमेन आती है और कहती है, लिली, तुम हमेशा कुछ इस तरह के पपीज को ढूंढती हो, थैंक्स अ लॉट। और उस पपी को लेके अपनी वैन में चली जाती है। लिली यहाँ पे अकत्सु बताती है कि एक्चुअली में वो एक रेस्क्यू ओनर है जो कि यहाँ पे कैट्स और डॉग्स को रेस्क्यू करती है। यहाँ पे अकत्सु पूछता है, तुमने उसे मारा नहीं और उसे ज़िंदा ही छोड़ दिया? लिली बताती है कि मैं किसी डीमन को मारती नहीं हूँ, इस तरह के बीस डीमंस को कुछ इसी तरह से उनकी पावर्स को यहाँ पे बंद करके उन्हें रेस्क्यू के लिए दे देती हूँ। तो यहाँ पे अकत्सु पूछता है, तो फिर तुम उसके ऊपर इतना भयानक अटैक क्यों कर रही थी जिससे वो मर भी सकता था? तो लिली बताती है, वो अटैक एक्चुअली में इल्यूजन थे, वो रियल नहीं थे, और जब भी मुझे लग रहा था कि मेरी पावर ज़्यादा है मैं उसे कम कर दे रही थी ताकि वो मरे ना। अकत्सु पूछता है, तो फिर जिस दिन हम लोग मिले थे उस दिन वाले बीस डीमन का क्या हुआ? तो लिली अपने फ़ोन में दिखाती है कि उस डीमन को भी लिली ने एक पपी बना के रेस्क्यू के लिए दे दिया। अकत्सु कहता है, तो फिर चीफ ने जो मुझे फुटेजेस दिखाई थी वो क्या थी? वो यहाँ पे लिली को देखते हुए कहता है, या फिर इस दुनिया में सिर्फ़ लिली एक ऐसे एंजल है जो कि काइंड है। वो कह रहा होता है, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, मुझे तो अभी तक कुछ और ही लग रहा था, ये मुझे क्या हो रहा है? लिली कहती है, तुमने आज बहुत अच्छा काम करा है, इसलिए चलो मैं तुम्हें ट्रीट देती हूँ, कहाँ चलना चाहोगे? तभी अकत्सु धीमे से कहता है कि तुम काइंड हो। तो लिली कहती है, तुमने क्या कहा, मैंने सुना नहीं, माफ़ करना। अकत्सु कहता है, बस मैं ये सोच रहा था कि एंजल्स तो बहुत ज़्यादा बुरे होते हैं, लेकिन तुम उनसे अलग हो और काइंड हो। तो लिली यहाँ पे हँसते हुए कहती है, काफ़ी लेट तुम्हें मालूम पड़ा है कि मैं काइंड हूँ, एटलीस्ट तुम्हें मालूम तो पड़ा। अब वो यहाँ पे आगे आगे चलती हुई कहती है, अब चलो भी, नहीं तो रात हो जाएगी। वो एक्चुअली पूरी तरह से एम्बेरस थी और कह रही थी, अकत्सु पता नहीं कभी कभार कुछ ऐसी चीज़ें कह देता है जिसके बाद मुझे उसकी शक्ल देखने का भी मन नहीं होता। अब हम लोग नेक्स्ट सीन में देखते हैं, जिस सीन में लिली अकत्सु के ऊपर होती है और अकत्सु मना कर रहा होता है। हम देखते हैं कि एक्चुअली में अकत्सु ड्रीम देख रहा है और वो इस टाइम क्लास में होता है। उसके सामने उसका क्लास टीचर होता है जो कि कह रहा होता है, अकत्सु सुबह हो गई है। जब अकत्सु की नींद खुलती है तो उसका टीचर कहता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि तुमने मेरी क्लास के बीच में सोने की हिम्मत कर दी। इसके बाद अकत्सु को उसका रिवॉर्ड भी मिल जाता है। वो कह रहा था, ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ? अकत्सु बताता है, उस दिन के बाद से उसे हर रात सपने में लिली ज़रूर दिखाई देती है। वो कहता है, कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके लिए मेरे दिल में कुछ रोमांटिक फीलिंग्स आ गई हो। वो यहाँ पे लिली की साइड देखते हुए कहता है, बिल्कुल भी नहीं, वो मेरी दुश्मन है, वो एक एंजल है और मैं डीमन, ऐसा कभी नहीं हो सकता। लेकिन जैसे उसकी साइड देखता है उसका चेहरा पूरी तरह से लाल हो जाता है और पूरी तरह से वो एम्बेरस भी हो जाता है। फ़िलहाल अब वो घर पे होता है और इसी बारे में सोच रहा था क्या किसके साथ आजकल चल क्या रहा है। तभी उसके डोर पे कोई आता है तो अकत्सु जब डोर खोलता है तो विश्वास नहीं होता उसने क्या देख लिया। वो उसकी चीफ होती है जो कि कह रही थी, मैं कब से डोर नॉक कर रही थी, तुमने खोला क्यों नहीं? अकत्सु डोर को बंद करता और कहता है, मेरा दिमाग खराब हो गया है क्या, आजकल मुझे दिन में भी सपने आने लग गए हैं। अब यहाँ पे चीफ घर के अंदर आती है और कहती है, तुमने गलत करा मेरे सामने दरवाज़ा बंद करके। तो अकत्सु माफ़ी माँगता है। बाय द वे इसकी चीफ का नाम लिज था। लिज कह रही होती है, वैसे भी मैं यहाँ पे बिन बुलाई नहीं आई हूँ, मैंने मैसेज करे थे लेकिन शायद तुमने देखे नहीं। अकत्सु पूछता है कि सूटकेस में क्या है, क्या कुछ इंपॉर्टेंट है? तो लिज कहती है, नहीं नहीं ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे ये देखो क्योंकि मैं एक ह्यूमन वर्ल्ड में आ रही थी तो मैंने सोचा कि यहाँ के कपड़े भी पहनने चाहिए, ऐसा लग रहा है। अकत्सु कहता है, क्या ये लड़कियों का स्कूल यूनिफॉर्म नहीं है, तुम्हें कुछ और नहीं मिला क्या? आके यहाँ पे लिज पूछती है, तुम्हारे मिशन का क्या हुआ? अकत्सु कह रहा होता है, अरे हाँ मैं तो पूरी तरह से भूल ही गया था कि यहाँ पे मैं एक मिशन पे आया था। वो बताता है, हेल्थ पूरी तरह से तबाह होने पे आ गया है, चारों तरफ़ तबाही मच रही है और मैं यहाँ पे मज़े कर रहा हूँ। वो यहाँ पे लिज से कहता है, अभी भी वो मिशन चल रहा है, मुझे अभी तक कोई इंसान ऐसा मिला नहीं। वो बताता है, एक्चुअली में नहीं, मुझे एक इंसान मिला था, लेकिन वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड एटीट्यूड वाला और घमंडी है। जिसपे लिज कहती है, अगर ऐसी बात है तो हमें किसी और को यहाँ पे ढूंढना होगा, वो नहीं चलने वाला। फ़िलहाल वो अपना जैकेट उतारते हुए कहती है, काफ़ी रात हो गई है, हमें सो जाना चाहिए। अकत्सु कहता है, एक सेकेंड, क्या तुम यहाँ पे सोने वाली हो? तुम अपने अपार्टमेंट क्यों नहीं जाती? तो लिज कहती है, फ़िक्र मत करो, मैं सारी चीज़ें लाई हूँ अपने साथ। और इस सूटकेस को खोल के दिखाती है। इसके बाद वो चेंजिंग रूम में फटाफट से चली जाती है। अकत्सु कहता है, एटलीस्ट मेरी परमिशन तो ले लेती, कुछ नहीं हो सकता इसका। अकत्सु कह रहा होता है, क्या ये उस वियर्ड मांगास की तरह तो नहीं होने वाला जहाँ पे चीफ या फिर मैनेजर और उसका को वर्कर होता है। फ़िलहाल हम लोग देखते हैं कि लीज अब यहाँ पे चेंज करके आ जाती है और कहती है, तुम कहाँ पे सोते हो? वो कहती है, फ़िलहाल फ़िक्र मत करो, मैं अपने साथ स्लीपिंग बैग लाई हूँ। और अकत्सु कहता है, ये तो पूरी तरह से प्रिपेयर होके आई है। अब हम देख रहे थे कि लीज यहाँ पे ऊपर और अकत्सु नीचे सो रहा होता है। लिज यहाँ पे सोते हुए अपने मुँह से आवाज़ निकाल रही होती है। इन आवाजों की वजह से बेचारा अकत्सु सो नहीं पा रहा था। वो कह रहा था, ये क्या हो रहा है, मैं आज बिल्कुल भी नहीं सो पाऊँगा। अब नेक्स्ट डे यहाँ पे लिज अकत्सु से कहती है, हम ब्रेकफास्ट के बाद ट्रेनिंग के लिए जाएँगे। अब सीन शिफ्ट होता है और हम अकत्सु को देखते हैं जो कि दो लड़कियों से कह रहा होता है, मेरी बात सुनो। तभी दोनों लड़कियाँ गुस्सा होकर वहाँ जाने लग जाती है और कहती है, माफ़ करना, लेकिन हम इतने सारी से तुम्हारी बातों में नहीं आने वाले। अकत्सु कह रहा था, मेरे को बात तो शुरू करने देते। तभी उसकी यहाँ पे चीफ आती है और कहती है, बहुत ही बुरा, तुम्हें पूरी ट्रेनिंग की ज़रूरत है अकत्सु, और ट्रेनिंग करो। अकत्सु पूछता है, मुझे ये क्यों करना पड़ रहा है? तो लिज बताती है, क्योंकि अगर तुम्हें किसी को यहाँ पे हेल्प में लाना है तो उसे पूरी तरह से कन्विंस करना होगा ताकि वो यहाँ पे हमेशा के लिए रह जाए। अब हम देखते हैं कि अकत्सु एक दूसरी लड़की के पास जाता है जिसके पास एक डॉग होता है। वो यहाँ पे लिली के साथ उस डॉग की फ़ोटो दिखा कहता है, क्या तुमने इस डॉग को देखा है? जी मेरी छोटी बहन का डॉग है। वो कहता है, मेरी छोटी बहन इस टाइम बहुत दुखी है और उसे हर जगह ढूंढ रही है, क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? और रोते हुए कहता है, ये डॉग हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये लड़की कहती है, फिक्र मत करो, तुम मुझे अपने कॉन्टैक्ट नंबर दो, अगर मुझे ये डॉग कहीं मिलता है तो मैं तुम्हें कॉन्टैक्ट करूँगी। अकत्सु मन में सोच रहा होता है, माफ़ करना, मैंने तुमसे झूठ बोला, एटलीस्ट मुझे कॉन्टैक्ट नंबर तो मिल गया। तभी इसकी चीफ आती है और कहती है, तुमने काफ़ी अच्छा करा। जिसपे अकत्सु उसे थैंक्स कहता है। चीफ बता रही होती है, देखो अगर तुम्हें किसी को यहाँ पे हेल्प में लाना है तो उसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ उससे बात करना ज़रूरी नहीं, बल्कि उसके आसपास की चीजों से भी रिलेट करना ज़रूरी होगा। अब हम देखते हैं कि अकत्सु आज पूरे दिन काफ़ी अलग अलग लोगों की मदद करता है। अब एट the and वो एक लड़के पास आता है और बोलता है, क्या तुम कॉफ़ी के लिए चलना चाहोगी? अब जब ये पीछे मुड़ती है तो ये तो युका होती है जो कि कहती है, अरे अकत्सु तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अकत्सु कह रहा होता है, ये मेरा वर्स्ट नाइटमेयर है, ऐसा कैसे हो सकता है, इसे भी यही आना था। बाकी युका कह रही होती है, कहीं तुम उस टाइप की लड़की तो नहीं जो कि जाती हुई लड़कियों को छेड़ते हैं। वो कहती है, अरे क्या तुम मुझे यहाँ पे छेड़ने की ट्राई कर रहे हो? अकत्सु कहता है, तुम गलत समझ रही हो, ऐसा नहीं है। युका कहती है, अगर तुम्हें कॉफ़ी के लिए चलना है तो नॉर्मली पूछ लेते, मुझे कोई दिक्कत नहीं। हम लोग यहाँ पे लिली को देखते हैं जो कि अब जाके उठी होती है और कह रही होती है, लगता है मैं संडे को कुछ ज़्यादा सोने लग गई हूँ। ये लोग अब यहाँ पे कैफ़े की जगह बार में आते हैं। युका पूछती है, यहाँ पे आने की क्या ज़रूरत थी? तो अकत्सु बोलता है कि यहाँ पे कुछ अलग ही फीलिंग आती है। बाकी अब इस बार का उन्होंने सर्व करके देता है ऑरेंज जूस और कहता है, ये रहा आपका ऑरेंज जूस। युका कह रही होती है, बाहर में आने के बाद भी हम जूस पी रहे हैं, तुम्हें किस तरह की फीलिंग चाहिए अकत्सु? अकत्सु कह रहा होता है, ये सब मैं नहीं करवा रहा। वो यहाँ पे माइक में कहता है, चीफ मदद करो, लेकिन चीफ उधर को बुक पढ़ रही होती है और उसकी आवाज़ अकत्सु तक को आ रही थी। अकत्सु कह रहा था, आप ऐसा कैसे कर सकते हो? फ़िलहाल यहाँ पे युका अकत्सु से पूछती है, क्या तुम लिली को पसंद करते हो? ये सुनकर अकत्सु एकदम से शांत हो जाता है और थोड़ी देर के बाद बोलता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, तुम गलत समझ रही हो। अकत्सु कह रहा होता है, चीफ ने मुझे बुरा फंसा दिया, वो मेरी मदद भी नहीं कर रही है।
मैं क्या करूँ? युका कहती है, वैसे लिली सच में क्यूट है। तो अकत्सु यहाँ पे जंप करते हुए कहता है, ये बात तो तुमने बिल्कुल सही कही। फिर वो यहाँ पे लिली को याद करते हुए कहता है, वो सच में क्यूट तो है ना? और वो शर्मा के नीचे गिर जाता है और कहता है, नहीं, शायद मैं गलत सोच रहा हूँ, वो बिल्कुल भी क्यूट नहीं। युका कहती है, फिक्र मत करो, फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगी। अकत्सु पूछता है कि तुम्हारा और हिरोता का क्या सीन चल रहा है? तो युका बताती है, हम चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं, फिर भी मैं ही हमेशा उसे पुश करती हूँ, आगे से कोई रिप्लाई नहीं आता। हम यहाँ पे लिली को देख रहे थे जो कि कोई नॉवल पढ़ती हुई यहाँ पे सो गई थी। अकत्सु कहता है, ये टाइम है उस डायलॉग को यूज करने का जो कि चीफ ने मुझे सिखाया था। अब वो बोलता है कि जब तक निशाना सही ना हो, लेकिन उसके बाद की लाइन वो भूल जाता है। उसके आगे युका कंप्लीट करती है कि जब तक निशाना सही से लगा के टारगेट पे ना मारो, कोई भी गोल अचीव नहीं हो सकता। अकत्सु कहता है, क्या बात है, मुझे तो आगे की लाइन भी नहीं पता थी, इसने उसको अपने आप ही कंप्लीट कर दिया। युका कहती है, तुमने मेरी बातें सुनी और मुझे काफी अच्छा लगा, अगर तुम्हें लिली के मैटर में कोई भी यहाँ पे हेल्प चाहिए हो तुम मेरे से मांग सकते हो। अकत्सु कहता है, इसकी जरूरत नहीं है, तुम मेरी हेल्प भी ले सकती हो अगर तुम्हें हिरोता के यहाँ पे बारे में कुछ हेल्प चाहिए हो तो। फिलहाल यहाँ पे युका कहती है कि तुम भी कुछ काम नहीं हो, मुझे तुम अच्छे लगे। बाकी अकत्सु यहाँ पे अपनी चीफ से पूछता है कि हमें क्या करना है, तो उसकी चीफ बोलती है, उसे रात में पार्क में जाने कहो। अकत्सु कहता है, यही तो एक ऐसी चीज है जो मैं नहीं कर सकता, चीफ आप समझते क्यों नहीं हो? वो कहता है, मैं अपने दोस्त के चाइल्डहुड फ्रेंड के साथ ऐसा कुछ नहीं कर सकता और उसके बाद मेरी इमेज क्या रह जाएगी स्कूल में। फिलहाल युका कहती है, शायद मुझे चलना चाहिए, मुझे लेट हो रहा है। लेकिन अकत्सु से रोकते हुए कहता है, क्या तुम थोड़ी देर के लिए और रुक सकती हो, हम पार्क में क्या टहलने जा सकते हैं। अब यहाँ पे अकत्सु के एक्शन से लिली के यहाँ पे जो रिंग होती है वो शाइन कर रही होती है। लिली कहती है, ये क्या कर रहा है बेवकूफ। अब अकत्सु और युका यहाँ पे रात में पार्क में टहल रहे होते हैं। युका यहाँ पे कहती है, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफी है, मुझे तुमसे बात करके काफी अच्छा लगा, कल स्कूल में मिलते हैं। उसके जाने के बाद इसकी चीफ आती है और कहती है, काफी बढ़िया काम करा अकत्सु, मुझे तुम पे गर्व है, फिलहाल तुम वहाँ क्या कर रहे थे? और हमें एक सीन दिखाई जाती है जहाँ पे अकत्सु उस बार के ओनर के साथ कुछ बहुत ही रोमांटिक बातें कर रहा था। हम देखते हैं एक्चुअली जब अकत्सु बार में बैठा था तो उसका यहाँ पे जो बेल्ट होती है ना गले की, वो शाइन करने लग जाती है और इधर लिली उसको कंट्रोल कर रही होती है अपनी रिंग से। लिली कहती है, अगर तुम्हें ऐसा कुछ भी करना तुम कर सकते हो, लेकिन एटलीस्ट किसी लेडी के सामने ऐसा मत करना। अकत्सु कहता है, डैम it lily, तुमने ऐसा बिल्कुल सही नहीं करा। फिलहाल यहाँ पे लिज कहती है, अब मुझे चलना चाहिए, मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम हमारी मदद जरूर करोगे। उसके जाने के बाद अकत्सु अपने घर को लौटते हुए कहता है, आज का पूरा दिन चीफ ने ले लिया। वो कहता है, फिलहाल इसकी वजह से मेरा कॉन्फिडेंस तो बूस्ट हो ही गया। और गाइस इसी साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है। आप लोग को एपिसोड कैसा लगा कमेंट्स बताना एंड सब्सक्राइब कर दो इसका अगला एपिसोड देखने के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.